आज हमने बनाया है palak ki sabji जो कि खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। बिल्कुल नया तरीका है, ऐसी palak ki sabji आज से पहले आपने नहीं बनाया होगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हमने 300 ग्राम पालक ले लिए हैं। इसे हम काट के ले लेंगे कुछ इस तरीके से। काटने के बाद इसमें डालेंगे आधा चम्मच नमक। नमक को हम अच्छे से मिला लेंगे। नमक हम इसलिए डाल रहे हैं कि पालक में जो भी पानी होगा वो निकल जाएगा। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। तब तक इसके हम मसाले तैयार कर लेंगे। एक मीडियम साइज़ के टमाटर, दो हरी मिर्च, चार से पाँच लहसुन की कलियों को ग्राइंड करके ले लेंगे। इधर पाँच मिनट हो चुका है तो पालक को हम चेक कर लेते हैं। तो पालक से काफ़ी ज़्यादा पानी रिलीज़ हुआ है। तो पालक को हम निचोड़ते हुए साइड में रख लेंगे और इसका हम पानी निकाल लेंगे। पानी को हम इस्तेमाल करना है, इसे हम फेंकेंगे नहीं। अब पालक में हम ऐड करेंगे कूटा हुआ धनिया एक चम्मच, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे सब्जी मसाला। सब्जी मसाला से बहुत ही कमाल का टेस्ट आएगा। अब इसमें हम डालेंगे चार चम्मच के करीब बेसन। बेसन हम बाइंडिंग के लिए इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें हम डालेंगे एक बड़े साइज़ का उबला हुआ आलू। आलू को हमें ग्रेट करके डालना है। आलू को ग्रेट करके डालने से बहुत ही अच्छे से मिक्स हो जाते हैं, तो इसीलिए हम आलू को ग्रेट करके डालेंगे। तो आलू को हमने ग्रेट कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे नमक, आधा चम्मच के करीब। नमक का इस्तेमाल हमने पहले भी किया है। आधा चम्मच डालेंगे चिल्ली फ्लेक्स, एक चम्मच डालेंगे अजवाइन, इससे बहुत ही कमाल का टेस्ट आएगा। एक चम्मच डालेंगे सरसों का तेल। अब अपनी हाथों की मदद से सारे मिश्रण को हमें मिला लेना है। हल्के हल्के हाथों से हम सारे मिश्रण को मिलाते जाएंगे। ध्यान रहे दोस्तों, इसमें हमें पानी बिल्कुल ऐड नहीं करनी है। पालक और उबला हुआ आलू है, इतना ही में सारा मिश्रण जो है काफ़ी अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं मिश्रण जो है थोड़ा सा चिपचिपा लग रहा है, तो इसमें हम एक चम्मच के करीब बेसन को और ऐड करेंगे और इसे अपनी हाथों की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। तो देख सकते हैं ये डो बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब मैं पहले हाथ को धो लेती हूँ। हाथ धोने के बाद हाथ में हल्का ऑयल लगा लेंगे और इस मिश्रण को दो भाग में बांट लेंगे। अब मिश्रण को हम अपनी हाथों की मदद से इसे कुछ इस तरीके का शेप में बना लेंगे। हाथ में अगर थोड़ा चिपके तो आप हाथ में ऑयल लगा लें और मिश्रण को हम इस तरीके से लंबा शेप में बना लेंगे। अब इधर हमने रखा है एक जाली वाला बर्तन, उसके नीचे हमने बर्तन में पानी उबलने के लिए रख दिया था। जाली वाले बर्तन को हमने तेल से ग्रीस कर लिया है। अब इसमें हम एक एक करके दोनों मिश्रण को रख देंगे।
तेल लगाने से ये मिश्रण जो है चिपकेंगे नहीं जाली में। इसे हम पाँच मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे मीडियम फ्लेम पे। जब तक हमारे मिश्रण पक रहे हैं तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो गैस पे हमने एक कढ़ाई रखा है, अब इसमें हम छोटे चम्मच से चार चम्मच तेल डालेंगे, एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे, कुछ खड़े मसाले डालेंगे, तेज़पत्ता, दालचीनी, लौंग, जावित्री। साथ ही में एक मीडियम साइज़ के प्याज को कट करके डालेंगे। प्याज जब तक गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है तब तक प्याज को हम भुनेंगे। तो देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब हम प्याज में ऐड करेंगे टमाटर, हरी मिर्च, लहसुन का पेस्ट। डालने के बाद इसे हम कंटिन्यू चलाते जाएंगे। अब इसमें कुछ हम सूखे मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच डालेंगे धनिया पाउडर, इसे हमने कूट करके ले लिया है। आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच डालेंगे सब्जी मसाला, आधा चम्मच डालेंगे चिली फ्लेक्स, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी पाउडर। अब दो मिनट हम सभी मसाले को भून लेंगे। मसाले को हम मीडियम लो फ्लेम पे भूनेंगे। जब तक मसाले से तेल जो है सेपरेट नहीं हो जाता है तब तक मसाले को हमें कंटिन्यू चलाते जाना है। जब तक मसाले भुना रहे हैं तब तक हम मिश्रण को चेक कर लेते हैं। तो पाँच मिनट हो चुका है, ढक्कन हटा के हम चेक कर लेते हैं। आलू बेसन पालक के ये जो मिश्रण है काफ़ी अच्छे से पक चुका है, तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं। ये जो मिश्रण है काफ़ी अच्छे से ठंडा हो चुका है, तो हम चाकू की मदद से इसे हल्के हल्के हाथों से काट लेंगे। ये बहुत ही आसानी से कट जाते हैं। ये बेसन, पालक और आलू से बने हुए हैं तो बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। आप देख सकते हैं कितना आसानी से ये कट जा रहे हैं। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये पालक की रेसिपी बिल्कुल नहीं है तो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। तो दोनों रोल को हमने कट कर लिया है, आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये कट जाते हैं। आप देख सकते हैं ये कितना सॉफ्ट मुलायम बन के तैयार हुआ है। आप इसे ऐसे भी फ्राई करके खा सकते हैं, खाने में बहुत ही कमाल के लगते हैं। आप चाहें तो इसे ग्रेवी में ऐसे भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसे थोड़ा सा फ्राई करके डालूँगी ताकि इसका टेस्ट जो है दुगना हो जाएगा। तो इधर हमने फ्राई पैन पे तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। अब एक एक पीसेस को हम फ्राई पैन में डालते जाएंगे और सारे पीसेस को हम गोल्डन ब्राउन होने तक तल लेंगे। उससे क्या होगा कि इस रेसिपी में बहुत ही कमाल का टेस्ट आएगा। तो एक तरफ काफ़ी अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो हम एक चिमटे की मदद से इसे उलट पलट करते हुए चेक कर लेंगे। ऐसा ही हमें दोनों तरफ से फ्राई कर लेनी है गोल्डन ब्राउन होने तक।
तो दोनों तरफ़ से देख सकते हैं फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसे हम फटाफट से बाहर निकाल लेते हैं। तो ऐसे ही सारे मिश्रण को हमें फ्राई कर लेनी है। तो अब इधर हम चेक कर लेते हैं तो मसाला जो है काफ़ी अच्छे से पक चुका है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। ग्रेवी के अनुसार हमें पानी को डालना है तो पानी हम डेढ़ से दो गिलास के करीब डालेंगे। साथ ही में हमने जो पालक का जूस रखा था उसे भी डाल देंगे। ग्रेवी में हमें एक उबाल आने तक इंतज़ार करना है। तो ग्रेवी में उबाल आ चुके हैं। अब हम एक एक पीसेस को ग्रेवी में डालते जाएँगे। तो सारे मिश्रण को हमने ग्रेवी में डाल दिया है। अब हल्के हल्के हाथों से इसे हम एक बार चला लेंगे। सारे मिश्रण को हम ग्रेवी में दो मिनट तक पकाएँगे। दो मिनट से ज़्यादा हमें नहीं पकानी है। तो सब्ज़ी को पकते हुए दो मिनट हो चुका है। आप इसका ग्रेवी भी देख सकते हैं। ठंडा होने के बाद ग्रेवी जो है थोड़ा सूख जाएगी। तो अब हम गैस को करेंगे बंद और इसे हम एक मिनट के लिए ढक करके छोड़ देंगे। एक मिनट बाद जो है ढक्कन को हम हटा के चेक कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारा पालक का लजीज सब्ज़ी बन के तैयार हो चुका है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। जितना सुंदर देखने में है दोस्तों, उतना ही कमाल का इसका टेस्ट है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको आज का ये रेसिपी पसंद आया होगा। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर करना नहीं भूलिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और ऐसे ही नए नए वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल पे बने रहिएगा दोस्तों। पालक की ये रेसिपी थोड़ा भी पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना नहीं भूलिएगा। तो फिर से मिलते हैं अगले नए।